इंडियन प्रीमियर लीग में 3 करोर 20 लाक रूपे में मुंबाई इंडियन्स के लिए खेलने वाले नातु सिंग के पिता अभी भी अपने रोजगार से जुड़े रहना चाहते हैं नातु सिंग के पिता बारत सिंग का कहना है कि जाहे बेटे को करोणों रूपे मिले लेकिन वे आखरी समय तक अपने काम से जुड़े रहेंगे राजस्थान के नातु सिंग को IPL में मुंबई इंडियन्स ने 3 करोण 20 लाख में अपनी टीम के लिए खरीदा है तेज गेंद बाज नातु सिंग के पिता भरत सिंग विश्कर्मा इंडस्ट्रियल एरिये में वायर की फैक्टरी में मजदूरी करते हैं और महस कुछ रुपेओं में अपने घर का गुजारा करते हैं जब भरत सिंग फैक्टरी में वायर बनाने का काम कर रहे थे तो उन्हें पता नहीं था कि उनके बेटे पर धन की बारिश हो रही है भरस सिंग ने बटाया कि फैक्टरी के मालिक ने उन्हें बताया कि उनके बेटे को IPL में करोन रुपए में खरीदा गया है तो उनकी खुशी का ठिकाना नहीं रहा लेकिन अब भरत सिंग का कहना है कि चाहे बेटे को करोनो रुपय मिल रहे हूं लेकिन वे आखिर तक अपने रोजगार से जुड़े रहेंगे लेकिन वे पर्टो वेरियो क्रिकेट खेल तो रहे हूं मतब काम तो कौन थोड़ा मैं करें आलता काम तो आचा देखी जाए आलतो कराम तो करें लागा नेट पर बताया है हमारे बाबुजी है वह बताया तुम्हारा बच्चा को सेलेक्शन लोग जद कुशी मनी वाई अपन के माया सबरी से उस दिन का इंतजार है नातु सिंग की क्रिकेट के प्रतिदीवानगी इसी बात से लगाई जा सकती है कि क्रिकेट की प्रैक्टिस के लिए वो परिवार में होने वाले कायक्रमों मेn भी नहीं जाता था और बच्चपन सही कहता था यह एक क्रिकेटर बनेगा। क्योंकि मैं एक दिन क्रिकेटर बन के दिखाऊंगा सारे घरवाले भी कुछ है हम भी बहुत कुछ है कुल मिलाकर नाथू ने ये साबित कर दिया है कि अगर ठान लो तो जीवन में कुछ भी असंभव नहीं नाथू पर अब उसके परजनों को ही नहीं पूरे प्रदेश को गरवन नातू सिंग भले ही आई पील में मुंबई इंडियास जैसी टीम के लिए खेलेंगे लेकिन उनके घरवालों के इच्छा है कि वो एक दिन टीम इंडिया के लिए खेलें और वहीं उनके पिता का कहना है कि वो अपने पेशे से जुड़े रहेंगे कैमरामेन घंशाम करोल के साथ आधित त्यात्रे फास्ट इंडिया न्यूज